27 नवंबर 2019 का शाम हैदराबाद के शादनगर की जानवरों की डॉक्टर उस दिन अपना काम खत्म करके पाँच बजे तक घर आ गई थी। पाँच बजकर चालीस मिनट पर डॉक्टर अपने घर से गाचीबौली में एक डर्मेटोलॉजिस्ट से मिलने के लिए निकलती है। अपना स्कूटी पार्क करती है और डर्मेटोलॉजिस्ट से मिलने जाती है। अंधेरे में लौटकर आई डॉक्टर को अपना स्कूटर पंक्चर मिलता है। चार अनजान लोग मदद का हाथ बढ़ाते हैं। असल में वो जाल था डॉक्टर को फंसाने का। अगली सुबह फ्लाईओवर के नीचे एक दूध वाले को डॉक्टर की जली हुई लाश मिलती है। एक होनहार डॉक्टर बिजी शहर में लाश कैसे बन गई? समझदार लड़की उन शिकारियों के जाल में कैसे फंसी? दर्दनाक कहानी का अंत कैसे हुआ? चलिए जानते हैं। यह है हैदराबाद की वेटरनरी डॉक्टर बलात्कार और हत्या का केस। इस वीडियो में हम पीड़ित को दिशा के नाम से जानेंगे। telangana हैदराबाद के उपनगर में रहने वाले मिडिल क्लास परिवार की बेटी को जानवरों से बहुत प्यार था। इसी प्यार को पेशे में बदलने की इच्छा से दिशा ने PV Narasimha Rao Telangana veterinary university से पढ़ाई पूरा किया। अपना ग्रेजुएशन पूरा करने के साल भर के अंदर ही 2017 में उसे महबूब नगर में सरकारी नौकरी भी मिल जाती है। हर रोज दिशा सुबह साढ़े आठ बजे अपने लाल माइस्ट्रो में अपने घर से निकलती थी। पाँच किलोमीटर दूर शमशाबाद बस अड्डे के पास अपना स्कूटर पार्क करके बस में सैंतीस किलोमीटर दूर अपनी नौकरी पर जाती थी। शाम को साढ़े चार बजे अपने घर लौटती थी। साल भर से दिशा का यही रूटीन था, लेकिन 27 नवंबर की रात सब कुछ बदल गया। दिशा को मुहासों का शिकायत थी और इस कारण से वो तीन महीने में एक बार डर्मेटोलॉजिस्ट यानी त्वचा चिकित्सक से मिलने जाती थी। 27 नवंबर को अपनी नौकरी खत्म करके घर लौटी दिशा डर्मेटोलॉजिस्ट से मिलने पाँच बजकर चालीस मिनट पर अपना घर छोड़ती है। छह बजे के करीब तोंडुपल्ली टोल प्लाजा पर अपना स्कूटर पार्क करती है। वहां से गाचीबौली जाने के लिए टैक्सी लेती है। डर्मेटोलॉजिस्ट से मिलने के बाद साढ़े नौ बजे अपना स्कूटर लेने प्लाजा आती है। दिशा ने जहां स्कूटर पार्क किया था वो कोई सुनसान जगह नहीं था। गाड़ियों की आवाजाही के साथ नज़दीकी एयरपोर्ट पर आने जाने वाले विमान का भी शोर होता था। अंधेरे में प्लाजा पहुंची दिशा को पता चलता है कि उसका स्कूटर का पीछे का टायर पंक्चर हो गया है। दिशा परेशान थी कि क्या करे, तभी एक अनजान शख्स मदद का हाथ बढ़ाता है। नाम था मोहम्मद आरिफ। 26 साल का आरिफ लॉरी ड्राइवर था। वो अपने हेल्पर जोल्लू शिवा को दिशा का टायर ठीक करने के लिए कहता है। जोल्लू शिवा दिशा का स्कूटर लेके नज़दीकी रिपेयर शॉप ढूंढने के लिए जाता है। कुछ ही देर में वापस आकर कहता है सारे शॉप बंद हो चुके हैं और दूसरी तरफ शॉप ढूंढने जाने की बात करता है। रात का समय, रास्ते पर लोग कम हो रहे थे। स्कूटर का टायर पंक्चर दिशा की बेचैनी बढ़ा रही थी। दिशा अपनी बहन को फोन लगाती है। डरी हुई दिशा अपनी बहन से बात जारी रखने के लिए कहती है। दिशा का बहन उसे स्कूटर छोड़कर घर लौटने को कहती है और वो नाइट शिफ्ट पर काम कर रही थी, इस वजह से उसने बाद में कॉल करूंगी बोलकर फोन काट देती है। पंद्रह मिनट बाद दिशा की बहन उसे फोन लगाती है, लेकिन दिशा का फोन स्विच ऑफ हो गया था। इन पंद्रह मिनटों में बहुत कुछ हो गया था। यहाँ दिशा का स्कूटर लेके जल्लू शिवा गया था और आरिफ के साथ अभी जल्लू नवीन और चन्नकेशव भी आ गए थे। तीनों दिशा को नजदीकी लॉरी पार्किंग की सुनसान जगह पर घसीट कर ले जाते हैं। नवीन दिशा का फोन स्विच ऑफ कर देता है। सॉफ्ट ड्रिंक में शराब मिलाकर दिशा को जबरन पिलाया जाता है। तीनों बारी बारी से दिशा का सामूहिक बलात्कार करते हैं। तब तक शिवा भी आ जाता है और वो भी शामिल हो जाता है। दिशा का चिल्लाहट गाड़ियों की शोर और विमानों की आवाज के नीचे दब जाता है। दिशा के साथ बर्बरता बरतने के बाद आरिफ दिशा का मुंह और नाक दोनों बंद करके उसे दम घोट देता है।
दिशा का फ़ोन, गाड़ी और पावर बैंक लेके बेरहम कातिल उसका लाश ट्रक के पीछे ही छोड़कर चले जाते हैं। दिशा का स्कूटर का नंबर प्लेट भी निकाल लेते हैं। शिवा हाईवे पर पेट्रोल पंप से पेट्रोल खरीदता है। नेशनल हाईवे चौवालीस के चंटापल्ली पुल के नीचे दिशा को जला देते हैं। फिर वहाँ से अपने अपने घर लौटते हैं, जैसे कुछ हुआ ही नहीं। उसी रात को दिशा की बहन उसका फ़ोन स्विच ऑफ़ देखकर परेशान हो जाती है और अपने पिता के साथ आरजीआई पुलिस स्टेशन में गुमशुदगी का रिपोर्ट लिखवाने जाती है। पुलिस स्टेशन में पुलिस तुरंत एक्शन में आई। दिशा को ढूँढने के लिए नहीं, पुलिस स्टेशन में एक केस दर्ज होगा इस बात की बहस के। एक पुलिस स्टेशन से दूसरे पुलिस स्टेशन की चक्कर काटते हुए रात के तीन बज गए थे। आखिरकार तीन बजकर दस मिनट को शमशाबाद पुलिस स्टेशन में दिशा की गुमशुदगी का रिपोर्ट दर्ज हुआ। 28 नवंबर की सुबह सात बजे एक दूध वाले को दिशा की जलती हुई लाश मिलती है। पुलिस मौके पर पहुँचती है। दिशा की गुमशुदगी पर सीसीटीवी कंगाल रही पुलिस को अपराध की जगह से एक लॉरी दिखता है और उसके पीछे बड़ा सा स्वास्तिक बना हुआ था। पुलिस लारी का मालिक श्रीनिवास रेड्डी तक पहुँचती है। रेड्डी अपने पास काम कर रहे लोगों के बारे में बताता है और महबूब नगर से 50 किलोमीटर दूर जकलेर में आरिफ का घर भी लेकर जाता है। चारों आरोपियों को पुलिस हिरासत में ले लेती है। पुलिस गुमशुदगी का रिपोर्ट हटाकर आईपीसी धारा एक सौ चौहत्तर संदिग्ध हालात में मौत के लिए आईपीसी धारा तीन सौ छिहत्तर, तीन सौ दो, पाँच सौ छः, दो सौ एक, तीन सौ बानवे, एक सौ बीस बी के तहत चारों आरोपियों पर केस दर्ज करती है। खबर आग की तरह फैल गई थी। शहर में नौकरी कर रही महिलाओं पर इसका डर बैठ गया था। देश भर में दिल्ली का निर्भया केस का असर दिख रहा था। लोगों का गुस्सा आसमान छू रहा था। प्रशासन और पुलिस से जनता जवाब मांग रही थी। दिसंबर के सुबह यानी दिशा के साथ दुष्कर्म करके उसका कत्ल करने के बिल्कुल एक हफ़्ते बाद एक खबर आई। वो था चारों आरोपियों को पुलिस ने मार गिराया। पुलिस ने इसे मुठभेड़ में हुई मौत बताया। पुलिस बताते हैं, जब अपराध का रिकंस्ट्रक्शन के लिए आरोपियों को क्राइम सीन ले गए, तब वे हमारी तरफ़ पत्थर और लाठियों से आक्रमण करने लगे और हमारे दो सिपाहियों का बंदूक छीनकर हम पर गोली चलाने लगे। बचाव में हमारी तरफ़ से भी गोली चली और मार दिए गए। एक तरफ़ पुलिस की कार्रवाई पर प्रश्न उठे तो दूसरी तरफ़ आरोपियों को मार गिराने वाले पुलिस की फूल बरसाकर अभिनंदन हुआ, पटाखे फोड़े गए। टीवी चैनल्स पर बहस हुई और पुलिस के एनकाउंटर पर संदेह जताया गया। आरोपी के परिवार ने भी इसे नकली मुठभेड़ यानी फेक एनकाउंटर बताया, क्योंकि चारों में से एक आरोपी चन्ना केशवलू का पिता ने बताया कि उनके बेटे को किडनी का बीमारी था और वो इतना ताकतवर था ही नहीं कि पुलिस के हथियार छीनकर उन पर आक्रमण कर सके। लेकिन पुलिस तो इस बात पर अड़ी रही कि वो चारों आक्रमण किए थे और जवाबी हमले में मारे गए। जहाँ दिशा का बलात्कार के बाद हत्या करके उसका शरीर को जिन आरोपियों ने पेट्रोल डालकर जलाया था, सिर्फ़ एक हफ़्ते बाद उस जगह से चंद मीटर दूर चारों आरोपी मौत के घाट उतारे गए। अलविदा।